हेलो एवरीवन, आज का कॉन्सेप्ट हम स्टार्ट करें उससे पहले एक क्वेश्चन आप लोगों से ये है कि क्या कभी आपको tally prime में काम करते समय जब आप वाउचर्स में जाने के बाद आप एंट्री करते हैं contra payment receipt sale purchase किसी भी वाउचर में, तो कभी ऐसा हुआ है आपके साथ में कि आप उस एंट्री को कर रहे हैं और आपको खुद को लगता है कि मुझे ये एंट्री बाद में करनी है, पहले मुझे दूसरी वाली कोई और एंट्री करनी थी, या फिर आपके जो सीनियर है उन्होंने आपको बोला कि भैया एक काम करो, इस एंट्री को तो आप अभी पेंडिंग रहने दो जिसको आप अभी कर रहे हो, और पहले आपको कोई दूसरी एंट्री करनी है, आपको सेल्स का बिल बनाना है या परचेज का बिल बनाना है। तो ऐसी सिचुएशन में आप लोगों के साथ शायद ये प्रॉब्लम हुई होगी कि उस जिस एंट्री को हम कर रहे थे, अब उस एंट्री को यदि हमने बीच में छोड़ दिया, दूसरी एंट्री के अंदर हम चले गए, तो जितनी मेहनत हम लोगों ने की है, आप लोगों ने की है, वो पूरी पूरी बेकार हो जाती है। क्योंकि इस स्थिति में आप उस एंट्री को छोड़ देते हैं, फिर दूसरी वाली एंट्री आप पहले करते हैं, फिर उस एंट्री को करने के बाद जो पहले आपने मेहनत करी थी, पहले आपने जो एंट्री करी थी, वो आप दोबारा से रिपीट करते हैं। तो आज आपको मैं बहुत ही सिंपल और यूनिक तरीका उसका बताने वाला हूँ। इन फ्यूचर आपको ये प्रॉब्लम कभी भी फेस नहीं करनी पड़ेगी। तो वीडियो पूरा ज़रूर देखें, स्किप नहीं करें, ताकि ये पूरा हंड्रेड परसेंट कॉन्सेप्ट है वो आपको समझ में आ सके। देखिए आपको क्या करना है, वाउचर्स में चलना है। वाउचर्स में जाने के बाद मैं अभी एग्जाम्पल के लिए पेमेंट वाउचर को ले लेता हूँ। हमने यहाँ पर सैलरी एक्सपेंसेस को डीआर किया, अमाउंट हमने लिखा, और जैसे इस एंट्री को हम एक्सेप्ट करने के लिए आगे की तरफ बढ़ रहे थे या एक्सेप्ट करने वाले थे, तो आपको बोला गया कि इस एंट्री को आप पेंडिंग कीजिए, पहले आपको कोई दूसरी वाली एंट्री करनी है। तो पहले क्या हुआ करता था आप लोगों के साथ कि आप इस एंट्री को छोड़ के किसी दूसरी एंट्री में चले जाते थे और उसके बाद यही एंट्री आपको वापस से रिपीट करनी होती, तो आपकी पूरी पूरी मेहनत बेकार चली जाती थी। अब आपको क्या करना है, अल्टर के साथ में जी बटन प्रेस करना है। अल्टर जी करने के बाद आपको क्रिएट वाउचर में चलना है, एंटर बटन आपको प्रेस करना है और यहाँ पर किसी भी वाउचर को जिसको भी आप यूज़ करना चाहते हैं आप उस वाउचर को सिलेक्ट करें। उसके बाद उसमें जो भी आपको एंट्री करनी है आप एंट्री कीजिए, और एंट्री करने के बाद जस्ट आप एक मैजिक देखेंगे, वो देखिए क्या होता है। मैं यहाँ पर एक सेल्स की एंट्री बना लेता हूँ ताकि आपको पूरा कॉन्सेप्ट जो है वो समझ में आ सके और आप देख भी सके कि हाँ ऐसा रियल में होता है। तो यहाँ पर मैंने एक सेल्स का बिल बनाया और इस प्रकार ये मैं एंट्री एक्सेप्ट करने वाला हूँ। और जैसे ही एंट्री एक्सेप्ट होगी तो आप देखेंगे कि जिस एंट्री को अभी जस्ट मैंने बीच में छोड़ दिया था, एक्सेप्ट नहीं किया था, हम वापस उसी एंट्री के ऊपर आ चुके हैं और अब इस एंट्री को एक्सेप्ट करना है या नहीं करना वो हमारे ऊपर डिपेंड करता है। तो आप अल्टर के साथ में जी बटन प्रेस करके और क्रिएट वाउचर में आप जाके वाउचर बनाकर देखें, आपको पूरा प्रैक्टिकल समझ में आ जाएगा। इसी प्रकार के और वीडियोज़ को पाने के लिए चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर ज़रूर करें।